अनजाने रास्ते का राज। एक छोटा सा गांव था जहां के लोग एक दूसरे के साथ प्यार से रहते थे। इस गांव का नाम था सुकूनपुर। यहाँ की एक अजीब बात थी, हर आठवें दिन गांव में एक पुरानी haveli में कुछ अनजाने चेहरे दिखने लगते थे। लोग कहते थे कि ये भूत haveli है, लेकिन किसी ने कभी ऐसी देखा नहीं था। एक दिन सुकूनपुर के एक छोटे से लड़के Arjun ने अपने दोस्तों से सुना कि haveli में रात को कुछ अजीब आवाजें आती है। उसने डिसाइड किया कि वो अपने दोस्तों के साथ उस haveli में जाएगा और राज खोलेगा। रात के ट्वेल्व बजे Arjun और उसके दोस्तों ने haveli की तरफ रुख किया। haveli का माहौल कुछ खौफनाक था, लेकिन Arjun ने हिम्मत नहीं हारी। सबने अपने टॉर्चेस को जलाकर आगे बढ़ा। सडनली एक काला साया दिखाई देने लगा, लेकिन फिर वो गायब हो गया। Arjun ने अपने दोस्तों से कहा, कुछ गड़बड़ है, हमें सावधान रहना चाहिए। जब वो haveli के अंदर गए, उन्हें लगा जैसे कोई उनके साथ है, लेकिन दिखाई नहीं दे रहा था। हर कदम पर एक नई राज का पर्दा खुलता गया। Arjun का दिल तेज धड़क रहा था। थोड़ी देर बाद उन्हें एक कमरा मिला जिसका दरवाजा था बंद। Arjun ने डिसाइड किया कि वो दरवाजा खोलेंगे। उसने कुछ देर के लिए रुककर अपने दोस्तों से कहा, क्या ये सही है? सबने हाँ में सर हिलाया और Arjun ने दरवाजा खोल दिया। अंदर एक पुराना किताब मिली जिसका कवर था अनजाने रास्ते का राज। Arjun ने किताब खोली और पढ़ना शुरू किया। किताब में लिखा था कि ये haveli एक समय मशीन है जो वक्त को मैनिपुलेट कर सकती है। इसमें लिखा है, अनजाने रास्ते हर मिनट में कुछ नया लाएंगे। Arjun ने दोस्तों को कहा, ये haveli वक्त में छुपा राज है जो हमें कुछ अनजाने रास्ते दिखा रही है। तभी एक आवाज आई, तुमने राज खोला है, अब तुम्हें भी इसके हिसाब से चलना होगा। haveli में अनजाने रास्ते खुल गए और Arjun और उसके दोस्तों ने उन पर चलना शुरू किया। हर मिनट नए राज उनके सामने खुलते जा रहे थे। haveli के कोने कोने में छुपी कहानी उन्हें अपने अंदर खींच रही थी। Arjun ने एक मिनट में एक पुराने पनखुरी से भरी कमरे में कुछ दिखने लगा। वहां एक पुरानी तस्वीर थी जो Arjun की मां के साथ मिलती थी। ये तस्वीर उसे बहुत हैरत में डाल गई। Arjun ने अपने दोस्तों को बुलाया, ये मेरे माँ की तस्वीर है, लेकिन इसमें कुछ अलग है। उसने तस्वीर को देखते हुए कहा, मुझे याद है, मेरी माँ की तस्वीर तो हमारे घर में थी, लेकिन ये haveli में कैसे पहुंच गई?
तभी एक आवाज आई, Arjun, तुम्हें अपने माँ से मिलेगा जवाब, लेकिन उसके लिए तुम्हें एक आखिरी अनजाना रास्ता चुनना होगा। Arjun और उसके दोस्तों ने आखिरी रास्ते पर चलना शुरू किया। हर मिनट उन्हें लगता था कि जवाब उनके पास है, लेकिन फिर कुछ और नया खुलता जाता था। सस्पेंस और क्यूरियोसिटी उनके मन को खा रहे थे। आखिरी रास्ते पर पहुंचते ही एक पुराना ग्रामोफोन नजर आया। Arjun ने उसे चलाया और एक पुरानी कहानी सुनी जिसमें उसकी माँ का राज छुपा हुआ था। कहानी के अंत में एक छुपा हुआ कमरा खुला जिसमें Arjun की माँ थी। Arjun ने अपने आंसू पोंछे और अपनी माँ को गले लगाया। माँ ने उसे समझाया, बेटा, ये haveli वक्त का एक अनोखा खिलौना है। इसमें हमें अपने गुजरे हुए कल से मिलता है। Arjun ने समझा कि haveli ने उसे अपने माँ से मिलाया था, लेकिन अब वो haveli वक्त के खेल में फंसा हुआ था। Arjun ने अपने दोस्तों को साथ लेकर haveli से बाहर निकला और वो haveli फिर से गायब हो गई। सबने अपने अपने घर चले गए, लेकिन Arjun का दिल सुकून से भरा हुआ था। इस अनोखी राज भरी कहानी ने उन्हें समझाया कि वक्त के साथ रहना, अपने अनजाने रास्तों को एक्सप्लोर करना और अपने रिश्तों को समझना ही असली सुकून है।